BPSC Teacher Recruitment Exam सन 2023 के लिए Urdu की क्लास नंबर 8 में मैं M M Ali आप सभी का खैर मकदम करता हूं। आज हम लोग इल्म बयान को डिस्कस करेंगे, ठीक है, और इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज भी हल करेंगे। Urdu तो Haidari Study Point आपको पूरी तरह से तैयार कर देगा, और बाकी टॉपिक जैसे कि English का जो 25 नंबर है वो आप कहाँ से तैयार करेंगे, और अगर आपने Urdu के अलावा Hindi को लैंग्वेज 1 में सिलेक्ट किया है तो वो आपकी कैसे तैयार होगी, और पेपर 2 की आप तैयारी कैसे करेंगे, उसके लिए मैं आपको कुछ टिप्स देना चाहता हूँ। यहाँ पे आप लोग देख पा रहे होंगे चक्षु पब्लिकेशन की जानिब से ये स्टडी गाइड तैयार की गई है, जिसमें 100% सिलेबस कवर कराया गया है। जी हाँ दोस्तों, इसमें आपको पेपर 1 में Hindi और अंग्रेज़ी के क्वेश्चंस मिलेंगे, तफसील से डिटेल एक्सप्लेनेशन भी मिलेगा। साथ ही साथ आपको पेपर 2 मिलेगा जो कि 120 सवालों पे मबनी है, जिसमें आपका मैथ होगा, रीजनिंग होगा, जीएस होगा, साइंस, सोशल साइंस और इंडियन नेशनल मूवमेंट और आपका ज्योग्राफी और एनवायरनमेंट, ये सब होगा। इसमें आपको 2500 से भी ज़्यादा बहुविकल्पीय प्रश्न देखने को मिलेंगे। तो 100% कामयाबी के लिए सिलेबस को मुकम्मल तौर से इस किताब में जमा किया गया है, आप लोग चाहें तो देख सकते हैं। ये चक्षु पब्लिकेशन की जानिब से तैयार शुदा किताब आप लोग ख़रीद सकते हैं। मेरे ख़्याल से ये किताब बहुत अच्छी है। सैंपल के तौर पे आप लोग देख पा रहे होंगे, यहाँ पे सभी टॉपिक को बहुत डिटेल से समझाया गया है। तो चक्षु पब्लिकेशन आप लोग ज़रूर एक बार जाइए, देखिए, समझिए, अगर पसंद आए तो ज़रूर लीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं और समझते हैं कि इल्म बयान क्या होता है। तो मैं सीधी सीधी सी तारीफ़ इल्म बयान की आपको बता रहा हूँ। वह इल्म जिसके ज़रिए हम किसी बात या किसी कलाम को दिलकश और पुरअसर अंदाज में बयान करते हैं ना, वही इल्म बयान है। किसी बात को इफ़ेक्टिवली, प्रभावशाली तरीके से बयान करना, दिलकश अंदाज में बयान करना, ये इल्म बयान है। ठीक है, जैसे आप इस शेर को अगर ध्यान से देखेंगे तो इसमें मीर अनीस कहते हैं कि तारीफ़ में चश्मे को समंदर से मिला दूं, कतरे को जो दूं आब तो गौहर से मिला दूं, ज़र्रे की चमक महर मुनव्वर से मिला दूं, खारों को नज़ाकत में गुले तर से मिला दूं, गुलदस्ते मानी को नए ढंग से बांधूं, गुलदस्ते मानी को नए ढंग से बांधूं, एक फूल का मज़मून हो तो सौ रंग से बांधूं। तो यहाँ पे किसी एक बात को अलग अलग तरीके से दिलकश अंदाज में बयान करना यही इल्म बयान है। यानी मीर अनीस के लफ्ज़ों में एक ही मज़मून को, एक रंग के मज़मून को सौ रंग से बांधना इल्म बयान है। इल्म बयान की चार अज्जा या किस्में कह सकते हैं। पहला है तशबीह, दूसरा इस्तिआरा, तीसरा कनाया और चौथा मजाज़ मुरसल। इन चारों के बारे में अब हम तफसील से समझेंगे, क्योंकि ये चारों ऐसे हैं जिनसे इम्तिहान में ज़रूर सवाल बनता है। चलो यहाँ पे सबसे पहले हम सनत तशबीह की बात करते हैं। सनत तशबीह क्या होता है? तशबीह के लफ्ज़ी मानी हैं किसी एक चीज़ को किसी दूसरी चीज़ के मानिंद करार देना। ठीक है, अगर इस्तिलाह में बात की जाए तो इल्म बयान की रू से जब किसी एक चीज़ को किसी मुश्तरक खुसूसियत की बिना पर दूसरी चीज़ के मानिंद करार दिया जाए तो उसे हम तशबीह कहते हैं। जैसे मैं कहूँ अली शेर की तरह बहादुर है। ठीक है, देखिए शेर बहादुर होता है, शेर की खुसूसियत है कि वो बहादुर होता है और अली भी बहादुर है। तो अली की बहादुरी और शेर की बहादुरी का कॉमन कनेक्शन होने की वजह से जब हम कंपैरिजन करते हैं, तुलना करते हैं, एक दूसरे के जैसा करार दे देते हैं, तो वहाँ पे आपका सनत तशबीह होती है। जैसे मीर तकी मीर का यहाँ पे एक शेर मुलायज़ा हो कि नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है। तो यहाँ पे महबूब के लब का कंपैरिजन हो रहा है, तशबीह दी जा रही है गुलाब की पंखुड़ी से।
दोनों की कॉमन क्वालिटी नाजुकी है, ठीक है। तो यहाँ पे महबूब की नाजुकी को बयान करने का ही मकसद है और उसको बहुत नाजुक बताने के लिए यहाँ पे कंपैरिजन कर दिया गया है, तुलना कर दी गई है, मानिंद करार दे दिया गया है महबूब के होठों को गुलाब की पंखुड़ी के, ठीक है। इसी तरह एक और शेर है कि शाम से कुछ बुझा सा रहता हूँ, दिल हुआ है चिराग मुफलिस का, ठीक है। जिस तरह से मुफलिस यानी कि गरीब आदमी का चिराग हमेशा बुझा रहता है ना, वैसे ही मेरा दिल भी आजकल बुझा बुझा सा रहता है। तो यहाँ पे दिल को मुफलिस के चिराग से तुलना, कंपैरिजन और तशबीह दी जा रही है। इकबाल का एक और शेर है, जहाँ में अहले ईमा सूरत खुर्शीद जीते हैं, इधर डूबे उधर निकले, उधर डूबे इधर निकले। तो ये अल्लामा इकबाल का शेर है, इसमें भी सनत तशबीह है। अब अरकान तशबीह समझ लीजिए, ये भी इम्पोर्टेंट है, पूछा जाता है। अरकान तशबीह में जो पहला रुकन है वो है मुशब्बहा। मुशब्बहा क्या होता है? वो शख्स या चीज़ जिसको किसी चीज़ से तशबीह दी जाए वो होता है मुशब्बहा। जैसे मैंने मिसाल दी थी, अली शेर की तरह बहादुर है, तो अली की त, अली को तशबीह दी जा रही है शेर से, तो यहाँ पे जो अली है ना वो मुशब्बहा है। जैसे मैंने ऊपर तीन अशार आप लोगों को सुनाए थे। पहला जो शेर था कि नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है, उसमें जो लब है उसकी तशबीह दी जा रही है गुलाब की पंखुड़ी से, तो ये जो लब होगा वो आपका मुशब्बहा होगा, ठीक है। इसी तरह एक और शेर था कि शाम से ही बुझा सा रहता है, दिल हुआ है चिराग मुफलिस का, तो दिल की तशबीह, दिल की तशबीह दी जा रही है मुफलिस के चिराग से, तो दिल आपका मुशब्बहा हो गया। दूसरा जो रुकन है तशबीह का वो है मुशब्बहा बे। ये क्या होता है? वो शख्स या चीज जिससे तशबीह दी जाए वो मुशब्बा बे होता है। जैसे मैंने मिसाल दी थी अली शेर की तरह बहादुर है, तो ये जो शेर है जिससे अली को तशबीह दी जा रही है, ये जो शेर लफ्ज है ये मुशब्बहा बे है। ऊपर की मिसालों में पहला शेर था नाजुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है, तो यहाँ पे गुलाब की पंखुड़ी से महबूब के होठों की तुलना की जा रही है ना, तो गुलाब की पंखुड़ी ये मुशब्बहा बे है, जिससे तशबीह दी जाए वो मुशब्बहा बे होता है। दूसरे वाले शेर में दिल हुआ है चिराग मुफलिस का, तो दिल की तशबीह दी जा रही है थी मुफ-, मुफलिस के चिराग से, तो इसलिए मुफलिस का चिराग मुशब्बहा है।
तीसरा रुकन है वजह तशबीह। मैंने पहली मिसाल दी थी अली शेर की तरह बहादुर है, तो अली की बहादुरी और शेर की बहादुरी, दोनों की बहादुरी की वजह से दोनों में तशबीह दी गई थी। तो जब हम किसी मुश्तरका सिफत, खुसूसियत या खुसूसियात की बिना पर तशबीह देते हैं तो वो मुश्तरका खुसूसियत सिफत वजह तशबीह कहलाती है। जैसे अली शेर की तरह बहादुर है, इसमें बहादुरी वजह सिफत है। इसी तरह ऊपर जो अशार हमने पढ़े थे नाज़ुकी उसके लब की क्या कहिए, पंखुड़ी है गुलाब की सी है, इसमें जो वजह तशबीह है नाजुकी है। ठीक है, क्योंकि महबूब का होठ भी नाजुक और गुलाब की पंखुड़ी भी नाजुक। ठीक है ना। दूसरा शेर था दिल हुआ है चिराग मुफलिस का, उसमें दोनों की खसूसियत थी, दिल भी बुझा बुझा है, मुफलिस का चिराग भी बुझा बुझा है, तो बुझा बुझा रहना ये वजह तशबीह है। आया समझ में? अब बात करते हैं हर्फ तशबीह की। तो हर्फ तशबीह वो हरूफ या अल्फाज होते हैं जो तशबीह देने के लिए इस्तेमाल होते हैं, जैसे जैसी, जैसा, मानिंद, मिसल, मिसाल की तरह। ठीक है, अली शेर की तरह बहादुर है, तो ये जो की तरह लफ्ज है ये हर्फ तशबीह है। ठीक है, पंखुड़ी एक गुलाब की सी है, तो यहाँ पे जो सी लफ्ज है ये आपका हर्फ तशबीह है। दिल हुआ है चिराग मुफलिस का, शाम से ही बुझा बुझा सा रहता है, दिल हुआ है चिराग मुफलिस का, तो यहाँ पे जो सा लफ्ज था ये आपका हर्फ तशबीह था। ठीक है ना। अब गर्ज़ तशबीह कहते हैं किसे, ये समझते हैं। तो वो मकसद या गरज जो तशबीह देने का सबब बने, इल्म बयान की इस्तिलाह में उसे गर्ज़ तशबीह कहा जाता है। जैसे ऊपर की मिसालों में बहादुरी दिखाना था, पहले जो मैंने मिसाल दी थी अली शेर की तरह बहादुर है, तो बहादुरी दिखाना ये गर्ज़ तशबीह है। इसी तरह जो शेर था कि नाज को इसके लब की क्या कहिए पंखुड़ी गुलाब की सी है, उसमें महबूब के लबों की दिलकशी और बढ़ाना था। ठीक है, एक और शेर था कि दिल हुआ है चिराग मुफलिस का, उसमें दिल की वीरानी और बेकसी की मुनासिब नक्शा कशी करना था, तो ये गर्ज़ तशबीह कहलाया। तो सनत तशबीह क्या है, सनत तशबीह के जो अरकान है वो आपने समझ लिए। कुछ अशार मैं आप लोगों को सुना देता हूँ जो कि सनत तशबीह के हैं, अक्सर पूछे जाते हैं, ये तो अक्सर पूछा जाता है। यूँ बरछियाँ थी चार तरफ उस जनाब के, जैसे किरण निकलती है गिरद आफ़ताब के। ये मीर अनीस का शेर है, इसमें सनत तशबीह है। एक और शेर सुनिए कि हर संग रेज़ा नूर से दर खुशाब था, लहरे जो थी किरण तो भंवर आफताब था। अगला शेर है कि गर्मी का रोज़ जंग की क्यों कर करूं बयां, डर है कि मिसल शमा ना चलने लगे ज़बां। तो ये सभी जो अशार हमने पढ़े सनत तशबीह के थे। अब सनत इस्तिआरा समझते हैं। देखो इस्तिआरा के लुग़वी माने क्या हैं? उधार लेना, मुस्तार लेना, ठीक है। इल्म इस्तिलाह में अगर इल्म, इल्म बयान की इस्तिलाह में अगर देखें तो एक चीज़ को बऐन ही दूसरी चीज़ करार दे देना और इस दूसरी शय के लवाजिमात पहली शय से मंसूब कर देना इस्तिआरा कहलाता है। जैसे मैं पहले मिसालें दिया था आप लोगों को कि अली शेर की तरह बहादुर है, तो यहाँ पे मैंने की तरह लफ्ज़ इस्तेमाल किया था, ठीक है, और बताया था कि अली शेर की तरह बहादुर है। लेकिन जब मैं इसी बात को इस तरह से कह दूं अली शेर है, तो यहाँ पे सनत तशबीह हो जाएगा। एक चीज़ को बऐन ही दूसरी शय करार दिया जाए तो वहाँ पे इस्तिआरा होता है। सनत इस्तिआरा में ये जो हर्फ़ तशबीह होते हैं इनका इस्तेमाल नहीं होता, जैसे सी, जैसा, मिसल, ये सब अल्फाज नहीं होते हैं। अली शेर की तरह नहीं कहेंगे। अगर हम कह दें अली शेर की तरह बहादुर है तो वहाँ पे सनत तशबीह हो जाएगी। लेकिन जब हम सनत इस्तिआरा में आएंगे तो कहेंगे अली शेर है। कोई लड़का पढ़ने में कम चालाक होता है तो उसे हम कहते हैं ना गधा है, तो हमारा मकसद क्या होता है, उसे गधे के जैसा बनाना बताना होता है। लेकिन हम डायरेक्ट उसको गधा कह देते हैं तो ये सनत इस्तिआरा हो जाता है। सनत इस्तिआरा अक्सर पूछा जाता है। चलो यहाँ पे समझो, यहाँ पे एक शेर है, रोशन जमाल यार से है अंजुमन तमाम, दहका हुआ आतिश गुल से चमन तमाम। तो अगर दूसरे मिसरे में आतिश गुल का इस्तेमाल जो हुआ है उसे आप देखें तो आतिश गुल से मुराद है दहकता हुआ फूल या बहुत खूबसूरत फूल। लेकिन शायर ने मिसरे में ये नहीं कहा कि उसके महबूब का हुस्न आतिश गुल के मानिंद है, ये नहीं कहा कि उसका जो महबूब है वो आतिश गुल की तरह, बल्कि उसने डायरेक्ट कह दिया कि दहका हुआ आतिश गुल से चमन तमाम, यानी उसके महबूब से जो पूरा चमन है वो दहका हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे जब हम किसी एक चीज़ को दूसरी चीज़ से कंपैरिजन करते तो हैं, लेकिन हम कंपैरेटिव वर्ड्स यानी कि जो हर्फ तशबीह है उनका इस्तेमाल नहीं करते, एक चीज़ को बऐन ही दूसरी चीज़ करार दे देते हैं, तो वहाँ पे सनत तशबीह होती है। जैसे हैं याद वो बेमिसाल आँखें, क्या हैं तेरी यो गज़ाल आँखें। ठीक है, जैसे एक और शेर है कि शेर की आमद है किरण काँप रहा है, मिर्ज़ा दबीर का शेर है कि शेर की आमद है किरण काँप रहा है, रुस्तम का जिगर ज़ेरे कफन काँप रहा है। तो यहाँ पे हज़रत अब्बास अलैहिस्सलाम के बारे में कहा जा रहा है शेर, ये नहीं कहा जा रहा है शेर की तरह, कि शेर की तरह इंसान है जो, जो आ रहा है, नहीं, बल्कि डायरेक्ट कहा जा रहा है कि शेर की आमद है, यानी कि यहाँ पे सनत इस्तिआरा है। पत्ता पत्ता बूटा बूटा हाल मेरा जाने हैं, जाने न जाने गुल ही न जाने, बाग तो सारा जाने हैं। यहाँ पे भी सनत इस्तिआरा है। पलकों से गिर न जाए ये मोती संभाल लो, दुनिया के पास देखने वाली नज़र कहाँ। तो यहाँ पे जो आंसू हैं इनको मोती की तरह नहीं बताया जा रहा है, डायरेक्ट मोती कहा जा रहा है। तो पलकों से गिर न जाए ये मोती संभाल लो, दुनिया के पास देखने वाली नज़र कहाँ। तो इसलिए इसमें सनत इस्तिआरा है। और भी कुछ अशार हैं जो सनत इस्तिआरा की मिसालें हैं। एक रोशन दिमाग था न रहा, शहर में एक चिराग था न रहा। फलक यो तू ही बता दे कि हुस्न खूबी में ज़्यादातर है तेरा चांद या हमारा चांद। तो यहाँ पे महबूब को डायरेक्ट चांद कहा जा रहा है, इसलिए इसमें सनत इस्तिआरा है। चलिए एक सवाल का जवाब बताइए। किसी शख्स या किसी चीज़ को किसी ख़ास वस्फ में किसी दूसरे शख्स या चीज़ के मानिंद करार दिया जाए, तशबीह दी जाए, कंपैरिजन किया जाए, तुलना किया जाए, तो वो क्या होता है? तो उसे हम सनत तशबीह कहते हैं। कई अशार मैंने आप लोगों को पढ़ाए थे, ठीक है। उसमें एक और शेर था कि अपनी हस्ती हुबाब की सी है, ये नुमाइश शराब की सी है। तो इस शेर में भी सनत तशबीह है, यानी अपनी हस्ती को पानी के बुलबुले से मीर तकी मीर कंपेयर कर रहे हैं, तशबीह दे रहे हैं।
अच्छा, अगर मैं आप लोगों से ये सवाल पूछूं कि जब शायर किसी एक चीज़ को बऐन ही दूसरी चीज़ करार दे तो उसमें कौन सी सनअत होती है? कि शेर की आमद है, किरण कांप रहा है, दबीर के इस मिसरे में कौन सी सनअत इस्तेमाल हुई है? कमेंट करके बताएं। Thank you very much.